तो आप आप एज़ा где-酒 काम करते हैं तो आज मैंको लैपटाप बताँगा बात करते हैं only number 5 number 5 की करते लेकिं milk 5 की बात करने से पहले मैं आपको बता देने चाहता हूँ जो मैं आपको laptop बताँगा for PETERs के लिए and for developers के लिए बहुत तगड़े होने वाले हम बात करते है number 5 की number 5 पर यार मैंने रखा है HP 14 को अगर इस laptop की बात करूँ यार मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसी करते है जिनको HP का laptop चाहिए होता है जिनको Dell का ही laptop चाहिए होता है अगर आप भी उनमें से आते हो अगर आपको भी उसके बाद हम इसके display की बात करते हैं तो आपको 16 refresh rate के साथ इसकी display quality देखनी को मिलेगी जो कि मैं average कहा सकता हूँ इसकी इतनी भी मतलब display जो है वो तगड़ी नहीं होती and आप इतना भी expect नहीं कर सकते कि आपको 40,000 के बदर में बहुत अगड़ी display देखनी को मिलेगी ठीक है उसके बाद processor की बात करें आपको i3 11th generation के साथ देखनी को मिलेगा तो latest processor कोई भी problem नहीं आने वाली i3 जो 11th generation है सच में बहुत अगड़ा है आपने जो भी heavy software यूज़ करना है जा creator काम करना है जा developer काम करना है HDD के साथ ठीक है ग्राफिक कार की बात करूँ आपको integrated ग्राफिक कार देखनी को मिल जाते है तो भी अगर आपने office पर करना है उसके बाद भी अगर आपने college university के related आपको चाहिए अगर आपने video आइटिंग भी करनी है आप इस laptop पे कर सकोगे लेकिन अगर आपने gaming करनी है तो integrated ग्राफिक कार देखनी को मिलता है तो अगर आपने gaming करनी है मैं बस आपको इतना कहना चाहता हूं कि आपने 16 GB RAM जो है वो upgrade कर लेनी है 8 GB RAM की और आपने नहीं जाना अगर आपने कोई भी यूज़ करना है ठीक है उसके बाद operating system आपको विंटो 10 मिल जाएगी बेंटर की बात करूँ आपको 7 hours का बेंटरी बेककप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइज आपको 41,000 के बजर में HP 14 देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिये HP 14 के प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूँ मैंने सभी लब्ताप के जो बायंक लिंक पर दिस्क्रिप्रिप्शन वाक्स में दीयो है अगर आपने चैवड करने है यह चापड कर सकते हो अगर आपने purchase करने है देखना चाते हो deeply देखना चाते हो जैसे भी करना चाते हो अप कर सकते हो अब आगे बात करता है number 4 की my notebook 14 को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले इसका design है and build quality हो बहुत तगडी है उसके बाद अगर आपको काम ऐसा जा अगर आपको काम ऐसा करते हो कि आपको typing के ज़ादा करनी पड़ती है तो भी आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है एंड इसके specification बहुत अगड़े देखने को मिल जाते हैं मैंने आपको पहले बताज़े कि इसके display quality अच्छी मिल जाते हो उसके बाद आपको i5 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ तो processor आपको तगड़ा मिल जाता है अगर आपने video editing बगारा भी करनी है जा गेमिंग बगारा भी करनी है आप इस laptop पे कर सकते हो जा अगर आपने कोई भी heavy software यूज़ करना है आप इस laptop पे जो easily normally कर सकते हो storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल गया SSD का benefit मैंने आपको पहले बता दिया graphic card की बात को आपको inter-UHD graphic देखने को मिल जाता है प्लस आपको MX350 2GB भी देखने को मिल जाता है लेकिन 2GB graphic card का price increase हो जाता है वो आपको मिल जाएगा 47,000 के budget में जो कि अपने budget से उपर चल जाता है ठीक है आप उरे नी सेस्टन की बात को आपको 11-10 मिल जाते है बैंटरी की बात करूँ आपको 10 hours का बैंटरी बैक प्रवाइड कर देगा प्लस आपको 60 वह और का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस भी आपको 41,000 के budget में my notebook forwarding देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिया है my notebook forwarding के अभी minus point की भी बात कर लेते हैं तो minus point सिर्फ इसका ये देखने को मिलता है कि जो RAM में उसको अप upgrade करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में एक minus point आ जाता है इन future अगर आपको कोई software यूज करना है जो अगर आपने वीडियो acting करने है जो अगर आपने gaming करने है अगर आप रैम को upgrade करना चाहोगे तो वह आप नहीं कर पाऊगे इस laptop का सच में एक minus point आ जाता है तो that's why मैंने इसको number 4 पर रखा और कोई भी अगर आपको 8Gb RAM minimum है न तो आप इस laptop के और जा सकते हो बहुत अग्रा laptop देखने को मिल जाता है आगे बात करते है भी number 3 की number 3 की बात करूं number 3 पर यार मैंने रखा Lenovo IdeaPad Slim 3i को सबसे पहले इसको number 3 पर रखने का यह reason को मिलता कि यह laptopा आपको तरफ-सरफ 37000 के बजड में देखने को मिल जाता था 37000 के बुजड में प्लस आपको इसके साथ window वह बैग धी देखने को मिल जाता जोकी laptop वे मैं अगर आपने अपने laptop को केरी करना है आप इस जो बैग में वो कर्ष रखते हो plus बैर sor prima statement बहुत सही है फ्रैसर अकॉर्डिंग देखा देखा यह सप्टिफिकेशन बहुत तगड़े देखने को मिल जाते हैं मैं ज्यादा समय खराब नहीं करता मैं इसके जो मेन सप्टिफिकेशन है वह आपको बता देतायों थोगाई थोड़ा ज़रूर करना ठीक है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको 12GB तक कर सकते हैं प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाती Graphic Card की बात करूँ आपको Integrative Graphic Card मिल जाता उपरेनी सिस्टेंग की बात को विंटो 10 मिल जाती प्लस आपको MS Office भी मिल जाता 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूँ आपको 7 hours का बैंटरी बैकप प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस को 37,000 के बज़र में बैक की बात करूँ ना उसका प्राइस आपको 2000 देखने को मिलता है तो जो कि आपके लिए ही प्लस प्राइस प्राइस बहुत जाता से है कई बंदे होते हैं अगर आप 40,000 भी पे नहीं कर जकते आपके लिए मैं लेप्टॉप ये वाला बताया है इसलिए मैं इसको रखा नमबर थ्री पे लैप्टॉप पूरा लोड़ेड अगर आपने ऐसा क्रेटर काम करना आप इसलिए नौमली कर सकते हैं आपको कोई भी इशू प्राइबलम नहीं आने वाली प्लस लिनोवो ब्रेंड है ट्रस्टीड ब्रेंड है टॉप ब्रेंड में से आता है यार बहुत अगर इस लैप्टॉप की बात करूं सबसे पहले अगर आपको एक स्लिम एंड स्टालिश डिजान चाहिए यह लैप्टॉप आपके लिए पूर्फेक्ट डील होने वाला है एंड स्पैसिफिकेशन भी आपको पूरे लोड़ेड मिल जाते हैं आपको फिंगर प्रिंट भ बतारों सबी में आपको 16 रिफ्रेश रेड ही देखने को मिलती है इतने प्राइस रेंज में इतना भी आप एक्स्पेक्टन नहीं कर सकते प्रसेसर की बात करूं आपको आई थ्री एलेवंथ जिमरेशन के साथ में लगा जो की लेटेस्ट प्रसेसर है तगड़ा प्रसेसर की बात करूं आपको विंटू 10 मिल जाए प्लस आपको MS Office मिल जाए था 2019 वर्जन बैटरी की बात करूं आपको 6-7 आवर्स का बैटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बातों को 40,000 के बजड़ में असूस विवबुक अल्टरा फिफ्टिंग देखने को मिल जाए आपको वह चीज मैंटर करती है अपके लिए बहुत ज्यादा तगड़ा हो नहीं वाला है अपको सिर्फ गेमिंग के लिए इतना खास नहीं करना अगर आपने कर सकते हो लेकिन आपने सिक्स्टीं जीबी रैं के और मीनिमम चल जाना ठीक है आगे बात करते हैं नंबर वान की बात करें नंबर वान पर मैंने रखिया इसर इसपायर फाइव को तो यार मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो लिनोवो हो गया असूस हो गया और जो इससर हो गया वह बहुत सही चीज प्रवाइड करते हैं अपने कस्टमर्स को प्लस इसके स्पैसिफिकेशन बहू तगड़े हैं अभी बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की तो डिस्प्ले की बात करूँ आपको 14 इंच फुलस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है जो की आई-पैस पैनल डिस्प्ले है प्रसेसर की बातों को आई-पैस देखने को मिलेगा 10 जेवरेशन के साथ है इसके स्टी की बात को आपको टूफिफिटे शिक्स भी देखने को मिल सकती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है जो भी आपने लेनी है आप ले सकती है थोड़ा सा प्राइज इंक्रीज हो जा नहीं आने बाला उप्रेणी सिस्टम की बात करूँ आपको विंटू टैम मिल जाते है बैंटरी की बात को एटाफ उसका बैंटरी लाफ परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ आपको 45,000 के बज़ड़ में एसर इस्पायर 5 देखने को बैज जाएगा तो बई में इन स्पैसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये इसर इस्पायर 5 के भी अगर आप एक्स्टा पे कर सकते हो इसर लैप्टॉप आपके लिए पौफेट डिल हो सकते है अगर आपके लिए असूस लैप्टॉप बैस्ट दील हो सकते है एंड अगर आपको थर्डी फाउफ लगण है तो लिनोवो लैप्टॉप आपके लिए बहुत अगणा हो जाता है तो अभी मैंने आपको थर्डी फाउफ आउट चले के चालिस अजार से अपर भी जो बजट है उसके बारे में भी आपको बता दिया तो आप देख ले ना जो भी लैप्टॉप आपको सही पूछना जाते हो आब मुझे कमेंट शेक्षिन में कमेंट टिप कर सकते हो एंड मगर मेरा रेप्लाइज जल्दी नहीं आता है इंस्ताग्राम आइडी मेरी दियो है वहाँ पर में सही का लिए वहाँ पर मैं रेप्लाइज जल्दी कर देता हुआ भी मेले ने नाक्स